हेलो दोस्तों, क्या हालचाल, कैसे हम सब लोग, स्वागत है आपका cities skylines 2 की एक और नई मजेदार gameplay वीडियो में। तो गाइस अभी हमने इस सिटी में वैसे काफी सारी चीजें बिल्ड कर दी है। अभी हम यहाँ पर थोड़े से हाई डेंसिटी के एरिया बना रहे हैं, यहाँ पर थोड़ी सी हाई राइज बिल्डिंग बन रही है, इधर को मीडियम डेंसिटी के हाउसेस हैं। बाकी लास्ट टाइम लाइव स्ट्रीम में थोड़ा बहुत यहाँ पर चेंजेस किया था इस वाले एरिया में ना, यहाँ पर देखो एक रोड बनाया और यहाँ पर थोड़ा सा कंट्री साइड एरिया का लुक देते हुए बिल्ड किया मैंने यहाँ पर। जैसे देखोगे कि यहाँ पर घर वगैरह काफी दूर पर है, एक घर यहाँ पर है, एक यहाँ पर है। वैसे मैंने दूर दूर पे घर बना रखे हैं। थोड़े से कमर्शियल बिल्डिंग भी बना रखा है जो कि इस साइड को है, ये कमर्शियल बिल्डिंग है, ये कमर्शियल बिल्डिंग है, और इसकी वजह से इसका जो लुक है ना काफी ज्यादा अच्छा हो गया है। देखने में तो वैसे काफी कूल लग रहा है ये। इसके साइड में रिवर भी है, बट रिवर काफी ज्यादा नीचे जाती है, ये काफी ऊपर है। और इधर का मैंने पाथ भी बना दिया है जिधर से लोग की मस्त पैदल चल के जा सकते हैं। तो अभी तक ये कुछ इतना कंप्लीट हुआ है। और अभी मैंने ना यहाँ पर एक ट्रेन ट्रैक भी ला दिया। देखो ये वाला जो ट्रेन ट्रैक है यहाँ पर जाके कनेक्ट है और ये सिर्फ अभी यहाँ तक आया हुआ है। आने वाले टाइम में हम यहाँ पर स्टेशन वगैरह बना के इसको एक्सपेंड कर सकते हैं, जहाँ तक भी लेके जाना हो अपने को। अगर इधर तक लेके जाना है तो हम यहाँ तक लेके आ सकते हैं। बाकी आज की वीडियो में भी कुछ नई चीजें बिल्ड करेंगे, तो चलो फटाफट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जितने भी सारे लोग चैनल पर नए आएंगे, जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है, फटाफट से सब्सक्राइब कर देना, लाइक करना बिल्कुल मत भूलना। अब चलते हैं सीधा वीडियो की तरफ। ओके, तो अभी डिमांड वगैरह देखोगे तो सिर्फ लो डेंसिटी का आ रखा है, मीडियम डेंसिटी का बहुत ही ज्यादा कम है, हाई डेंसिटी का थोड़ा बहुत डिमांड है और कमर्शियल का भी डिमांड वैसे आ रखा है। और पैसे हमारे पास अच्छे खासे आ रहे हैं। यहाँ पर 98,000 पर आवर की स्पीड से आ रहा है पैसा और यहाँ पर पॉपुलेशन भी धीरे धीरे बढ़ रहा है। एक बार को हैप्पीनेस देख लेते हैं। हैप्पीनेस भी ठीक ठाक ही है, हाई टैक्स का थोड़ा सा प्रॉब्लम आ रहा है। अभी मेरे को पैसे की जरूरत है तो मैं हाई टैक्स ही रखता हूँ। और नॉइज पोल्यूशन की भी प्रॉब्लम आ रही है, अनरिलायबल हेल्थ कवरेज भी है, थोड़ी बहुत प्रॉब्लम है जो कि हम फिक्स कर देंगे धीरे धीरे। और एक बार को मैं प्रोडक्शन देख लेता हूँ कि क्या सीन चल रहा है इसका, क्योंकि काफी टाइम से इसको देखा नहीं है। वैसे ये सरप्लस में है, ये भी सरप्लस में है, लाइव स्टॉक थोड़ा सा डेफिसिट में चल रहा है, वेजिटेबल्स की फार्मिंग भी कर सकते हैं, थोड़े से ये भी डेफिसिट में चल रहे हैं, कॉटन सरप्लस में चल रहा है अभी। और अब हम यहाँ पर ना ऑयल ड्रिलिंग भी कर सकते हैं, इससे भी अच्छा खासा प्रॉफिट हम बना सकते हैं वैसे। तो सबसे पहले मैं देख लेता हूँ कहाँ कहाँ पर नेचुरल रिसोर्सेज हैं। ऑयल डिपॉजिट कहाँ पर है? यहाँ पर। ओके, वैसे यहाँ पर सिटी है तो मैं यहाँ पर नहीं बना रहा यार। अगर मैं इस जगह पे बिल्ड करूंगा तो काफी ज्यादा पोल्यूशन हो सकता है और ये लोग बीमार भी पड़ सकते हैं, तो मैं इधर भी नहीं बना सकता, इधर बना सकता हूँ। इस वाले जगह पे थोड़ा सा है तो इस वाले जगह पर बिल्ड कर सकते हैं, या तो कोई ऐसा एरिया जहां पर मैं बिल्ड करूं तो किसी को भी कोई प्रॉब्लम ना हो। इस वाले जगह पर मैं बिल्ड करूंगा तो किसी को कोई प्रॉब्लम भी नहीं होगा, और ये बिल्कुल साइड में भी है। हम्म, इस वाले जगह पर हम बिल्ड कर सकते हैं, यहाँ से लेके यहाँ तक ये पूरा ऑयल ड्रिलिंग होगा। और अगर हमें ज़्यादा ज़रूरत पड़ेगी तो फिर हम यहाँ पर भी बिल्ड कर सकते हैं, इस वाले जगह पर भी डिपॉजिट पड़ा हुआ है। वैसे अभी तो मैं सोच रहा हूँ ना इस वाले जगह पे ना बिल्ड करके यहाँ पर बिल्ड किया जाए, क्योंकि यहाँ पर ज़्यादा पड़ा हुआ है। हमें कितना परचेस करना पड़ेगा टाइल्स, एक बार को मैं चेक कर लेता हूँ। हमें ये टाइल्स, ये और ये, ये तीन टाइल्स परचेस करने पड़ेंगे, ये दोनों भी परचेस करने ही पड़ेंगे।
ओके, और ये भी परचेस करना पड़ेगा क्योंकि रोड वगैरह भी तो लेके जाना पड़ेगा मुझे ना। हम्म, कितने का पड़ रहा है वैसे? Three lakh forty three thousand. अरे यार ये तो बहुत कम है भाई, आराम से परचेस कर लेते हैं ना, कोई दिक्कत नहीं है। पैसे हमारे पास अच्छे खासे आ रहे हैं और इसको लगा देंगे तो इससे भी पैसे अच्छे खासे आने लग जाएंगे, तो कोई दिक्कत नहीं है। थोड़ा सा टेरेन वगैरह भी यहाँ पर सही करना पड़ेगा क्योंकि काफी ज्यादा बेकार है इधर को। तो एक काम कर देता हूँ, पहले तो यहाँ तक पूरा प्लेन कर देता हूँ, इस साइड तक ये आ जाएगा यहाँ तक। बाकी अब थोड़ा सा इधर को सॉफ्ट कर देंगे ऐसे। चलो ये पूरा एरिया बिल्कुल सही से बन गया है। सबसे पहले यहाँ पर रोड लेके आना पड़ेगा। यहाँ पर रोड लेके आने से पहले एक काम करते हैं, इस जगह पे मैं लेआउट बना देता हूँ कि कितने एरिया में ये डिपॉजिट पड़ा हुआ है। इसको लेके आता हूँ मैं यहाँ से, ठीक है, ये लेके चलते हैं यहाँ से, जो कि सीधा यहाँ तक जाएगा बराबर। ये टू लेन का रोड मैं बना रहा हूँ अभी के लिए, सिर्फ मार्क करने के लिए। ये आ जाएगा यहाँ पर, तो इसके बीच में पूरा डिपॉजिट पड़ा हुआ है, ठीक है। अब हमें इस वाले जगह पर ना रोड कनेक्ट करना पड़ेगा, और रोड मैं कनेक्ट कर नहीं सकता, पता है क्यों? क्योंकि यहाँ पर मैंने फॉरेस्ट इंडस्ट्री लगा रखा है और इस साइड को भी एक इंडस्ट्री लगा रखा है, तो मैं रोड लेके कहाँ से जाऊंगा? वाह भाई वाह, ये चीज़ तो मैंने सोचा ही नहीं था। अगर मैं यहाँ से एक ब्रिज बनाना चाहूँ तो क्या बन सकता है फॉरेस्ट इंडस्ट्री से जाते हुए? यार बनना तो चाहिए। ओवरलैप की प्रॉब्लम आ रही है। अ, ओके, नहीं बन पाएगा तो कुछ जुगाड़ निकालना पड़ेगा गाइस। यहाँ पर जुगाड़ क्या ही कर सकते हैं, यहाँ से अपने को इसको शिफ्ट करना पड़ेगा इधर को ऐसे, ये आ जाएगा यहाँ पर, ये आ जाएगा इधर को बराबर, इसको भी इधर को लेके आएंगे। कुछ तो आ रहा है भाई, ए ये कहाँ से आ गया? अरे यार ये टोर्नेडो कुछ ज्यादा नहीं आने लग गया। पिछली बार इधर साइड से आया था, इस बार इधर साइड से आ रहा है। और इस बार तो सिटी में जाएगा क्या? नहीं नहीं, सिटी में नहीं जाएगा, इस बार भी ऐसे ही कट जाएगा इधर से। भाई अच्छा हुआ सिटी में नहीं आ रहा यार, सिटी में आएगा ना तो समझो गया, सब चीज गया। ओके भाई ये कितना साउंड कर रहा है यार, चला जा भाई, कितना ज्यादा साउंड कर रहा है ये। इसको हम अपग्रेड करेंगे अब, ये अपग्रेड हो जाएगा टू लेन में, ये अपग्रेड हो जाएगा, ये अपग्रेड हो जाएगा, और इसको अपग्रेड करने की जरूरत नहीं है। अब यहाँ से हम टर्न लेंगे, इस वाले जगह से इधर को जाएंगे। ये बहुत ही ज़्यादा गंदा है, इसको डिलीट करो, इसको डिलीट करो, इसको भी डिलीट करो। इसको थोड़ा सही से बनाना पड़ेगा। इसको कर्व करके इधर को लेके आएंगे बराबर। एक काम करता हूँ, यहाँ से इसको सीधा लेके चला जाता हूँ इधर को, ओके। और उसके बाद इसको मैं कनेक्ट कर देता हूँ इस वाले जगह पर, डन। और वापस से मैं इसको सही कर देता हूँ, इन सबको रोड के बिल्कुल कॉर्नर से कर देते हैं। ओके अब ये कैसा लग रहा है? नाइस, अब ये बढ़िया लग रहा है। यहाँ से कर्व भी थोड़ा देखोगे ना तो सही लग रहा है देखने में। अब इस रोड को यहाँ से बिल्कुल सीधा नहीं, सीधा तो नहीं, थोड़ा कर्व करना पड़ेगा यहाँ से भी। ये वापस ही आने लग गया, चला जा भाई, क्या तकलीफ है इसको।
यहाँ से लेके चलते हैं इसको इधर को ऐसे बराबर, यहाँ से इसको सीधा लाते हैं 90 के एंगल पे, और यहाँ से कर्व करके नहीं यहाँ तक लाएंगे, कर्व करेंगे, अ, यहाँ पर कर देंगे कनेक्ट, बराबर, बिल्कुल सही बना, नाइस, सही से रोड बन गया है। यहाँ पर क्या बन गया, साइड साइड में रिटेनिंग वॉल, आई थिंक यहाँ पर कुछ ज़्यादा ही हाइट था इसकी वजह से वॉल बन गया। ओ नाइस, वैसे देखने में अच्छा लग रहा है ये। चलो रोड का कनेक्शन तो हो गया। अब चलते हैं यहाँ पर स्पेशल इंडस्ट्री में और हम यहाँ पर लगाते हैं अब ऑयल ड्रिलिंग। ठीक है, इसको मुझे प्लेस करना है टोटल 3 या 4, तो मुझे इसमें ना थोड़ा सा डिवाइड करना पड़ेगा रोड से। एक रोड लेके आता हूँ मैं यहाँ से 90 के एंगल पे, ये आ जाएगा यहाँ पर, इसको फिर लेके आएंगे 90 के एंगल पे यहाँ तक, ये आ जाएगा यहाँ पर। हम्म, ओके, यहाँ से इसको लेके आएंगे इधर को, ये कनेक्ट हो जाएगा इधर को। अ, इन रोड को वैसे आपस में कनेक्ट करने की ज़रूरत तो नहीं है, बट कनेक्ट कर सकते हैं ऐसे। हम्म, पहला मैं ड्रिलिंग के लिए प्लेस करता हूँ इस वाले जगह पर और इसका एरिया पूरा ये वाला बनाता हूँ। दूसरा प्लेस करूँगा जस्ट इसके सामने यहाँ पर। ओके डन, दो प्लेस कर दिया। वैसे दो हम इधर भी प्लेस कर सकते हैं, एक इधर को एक इधर को मैं प्लेस कर सकता हूँ। एक मैं प्लेस करता हूँ ना इस वाले जगह पर, यहाँ से एक नैरो रोड ले जाके इस वाले जगह से नैरो रोड लेके चलूंगा, ये आएगा यहाँ तक बराबर, और इसके बीच में मैं प्लेस करूंगा एक ड्रिलिंग के लिए, ठीक है, यहाँ पर। इससे क्या होगा ना, ये पूरा एरिया यहाँ तक कवर कर लेगा, इस साइड से ये पूरा जितना एरिया है ना पूरा ही कवर करेगा। तो फटाफट से इसका पूरा एरिया मैं क्रिएट कर देता हूँ। ओके डन, ये वाला वैसे काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लग रहा है क्योंकि यहाँ पर देखो एक रोड आया हुआ है और इस वाले जगह पर हमने इसका मेन बिल्डिंग प्लेस किया है। अब इसके साइड साइड में काम होगा। ये देखो यहाँ पर लग गया ना, एक यहाँ पर लग गया ड्रिलिंग के लिए, और इधर को, इधर को बड़े वाले लग रहे हैं, ये सब बड़े वाले हैं, ये सब छोटे वाले लग रहे हैं। अभी इतने एरिया में ये काम होने लग गया। और ये वाला जो मैंने जगह बनाया ना, यहाँ पर मैं सोच रहा हूँ थोड़े से फैक्ट्री के लिए भी अलॉट कर देते हैं, काफी कूल लगेगा देखने में अगर हम यहाँ पर थोड़े से फैक्ट्री भी बनाते हैं तो। तो एक काम करता हूँ, यहाँ से नैरो रोड बनाता हूँ, एक यहाँ पर जाएगा, इसके बीच में तो बन नहीं पाएगा, तो वेट थोड़ा और सही से बनाते हैं। इधर से नैरो रोड लेके आता हूँ इस साइड से, बराबर ना। बाकी यहाँ पर ये जितना एरिया है पूरा फैक्ट्री के लिए अलॉट कर देता हूँ। इधर को देखोगे तो काम जोरों शोरों से स्टार्ट हो गया है। ये सब ड्रिलिंग वाली मशीन वगैरह यहाँ पर आ गई है, क्या बोलते हैं इसको, ब्लास्ट होल ड्रिल। इधर को क्या सीन है, इधर को मशीन वगैरह स्पॉन हुई कि नहीं? नहीं, इधर तो नहीं हुई है, इसमें भी नहीं हुई।
ओके नहीं इधर हो गई, ठीक है, इसमें एक ये हो गई। चलो डन, काम वगैरह तो यहाँ पर स्टार्ट हो चुका है। और एक बार को मैं प्रोडक्शन देख लेता हूँ क्या सीन चल रहा है। हम यहाँ पर सरप्लस में जा रहे हैं, थोड़े बहुत सरप्लस में आ चुके हैं अभी। वैसे इसका प्रोडक्शन और ज़्यादा बढ़ना चाहिए, हम्म, क्योंकि अभी ये हंड्रेड परसेंट पे वर्क नहीं कर रहा होगा। एट्टी पे ये वर्क कर रहा है, यस, सेवेंटी थ्री पे ये और सिक्सटी टू पे ये वर्क कर रहा है, क्योंकि यहाँ पर वर्कर कम आ रहे हैं। तो वर्कर जैसे ही आ जाएंगे इसकी एफिशिएंसी बढ़ेगी, तो हमारा प्रोडक्शन भी यहाँ पर बढ़ने वाला है। वैसे इधर को काफ़ी सारी फैक्ट्री हो गई है, यहाँ पर जैसे स्टोन की माइनिंग हो रही है, यहाँ पर फॉरेस्ट इंडस्ट्री हो गया, इधर को ऑयल ड्रिलिंग हो रहा है। तो इस वाले जगह पर मैं छोटा सा ऐसे टाउन बना सकता हूँ, देखने में वो भी कूल लगेगा। इस टाउन को हम बनाएंगे ग्रेवल वाले रोड पे, यस इस पे बनाएंगे। इस वाले रोड को मैं सीधा लेके चलता हूँ नाइन्टी के एंगल पे यहाँ तक। ये इधर से गया हुआ है इधर को, ठीक है, और ये यहाँ से सीधा चला आएगा, यहाँ पर कनेक्ट हो जाएगा। ओके नाइस। इसके बीच में हम थोड़े से रोड वगैरह डिवाइड करेंगे जहाँ पर कि हम घर के लिए अलॉट करें, और ये वाला रोड चला जाएगा सीधा इधर के लिए। हम्म, ओके, और ये कनेक्ट हो जाएगा यहाँ पर। इसको यहाँ से सीधा इधर के लिए बना देंगे, ये आ जाएगा यहाँ तक। इधर से एक इधर को लेके आएंगे यहाँ पर, एक राउंड अबाउट बनाएंगे यहाँ पर, एक राउंड अबाउट बनाएंगे यहाँ पर, एक राउंड अबाउट यहाँ पर। अब हम यहाँ पर अलॉट करेंगे थोड़े से लो डेंसिटी के लिए, थोड़ा गैप छोड़ के दूर दूर पर अलॉट करेंगे, ऐसा नहीं कि एकदम कंजस्टेड बना देंगे, गैप छोड़ के बनाएंगे तो ज़्यादा बेटर लगेंगे देखने में। ओके, तो कुछ इतना अलॉट कर दिया। इसके बीच में ना थोड़े से कमर्शियल भी चाहिए मेरे को, जैसे यहाँ पर एक कमर्शियल हो गया, एक कमर्शियल बिल्डिंग यहाँ पर, एक इधर को हो गया, एक इधर को हो गया, और यहाँ पर भी एक बिल्ड कर सकते हैं, एक इधर को, क्योंकि इतने सारे लोग हैं तो थोड़ी कमर्शियल बिल्डिंग भी रहनी चाहिए। चलो बनाओ फटाफट से। यहाँ पर भी एक छोटा सा टाउन हो जाएगा, तो इधर को ना लोग जाके काम कर सकते हैं, वर्कर की नीड इधर को रहेगी तो यहाँ पर ऐसे पूरा हो जाएगा वर्कर की नीड भी। और यहाँ के लिए एक चीज़ ये करना है कि यहाँ पर रहेंगे काफ़ी सारे ट्री, क्योंकि बिना ट्री के तो ये बिल्कुल अच्छे नहीं लगेंगे। लो डेंसिटी का एरिया, और वो भी ये आउटर एरिया है, तो आउटर एरिया में वैसे ट्री वगैरह रहने चाहिए। तो यहाँ पर मैं काफ़ी सारे ट्री प्लेस कर देता हूँ, इधर से लेके इधर को ये सब पूरा ट्री, चेस्टनट के भी ट्री प्लेस कर सकते हैं। चलो ये भी प्लेस कर दिया, बराबर। तो अब ये कुछ देखने में ऐसा लग रहा है जो कि काफ़ी ज़्यादा कूल है। यहाँ पर देखोगे तो काफ़ी दूर दूर पे घर बने हुए हैं, पूरा ट्री वगैरह है, और लोग तो अभी यहाँ पर नहीं दिख रहे हैं, बट घर वगैरह देखने में काफ़ी ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं। लोग आना स्टार्ट कर दिए। ये, अ, ये देखो यहाँ पर पहला इंसान आया, बट ये तो कमर्शियल बिल्डिंग है, ठीक है, एम्प्लॉय था मे बी। और इधर को क्या खुला, ओ यहाँ पर फ्यूल पंप खुल गया भाई, ये भी ठीक है। वैसे देखो काफ़ी सारे लोग आना स्टार्ट कर दिए यहाँ पर। इधर भी देखो काफ़ी सारे लोग आ रहे हैं कमर्शियल बिल्डिंग पे। ये फ्यूल पंप है, यहाँ पर लोग आने लग गए। I think ये काम करने आते हैं। यस, ये देखो काम करने वाले एम्प्लॉय आ रहे हैं अभी। और घरों में लोग आ रहे हैं कि नहीं?
घरों में तो अभी लोग नहीं आ रहे, धीरे धीरे I think shift होंगे। नहीं आ गए हैं, ये देखो ये अपने घर पे आ चुके हैं। भाई क्या कूल लग रहा है यार ये वाला एरिया। यहाँ से देखोगे तो माउंटेन दिखेगा अपने को काफी बड़ा सा, और इस साइड को भी काफी बड़े बड़े माउंटेन दिखेंगे। तो यहाँ से व्यू तो अच्छा है वैसे। और यहाँ से लोग पट से मेन रोड पे जा सकते हैं यहाँ से, और काम वगैरह करना है तो वो लोग इधर को आ सकते हैं। अभी एफिशिएंसी बढ़ा कि नहीं है, 49% हो गया। ओके, इसको वर्कर की जरूरत भी पड़ गई। ये देखो lack of high skill labour, ठीक है। अभी एक बार को मैं चेक कर लेता हूँ कि यहाँ पर क्या सीन चल रहा है। अनएजुकेटेड ठीक है, पुअरली एजुकेटेड ये भी ठीक है, एजुकेटेड लोग ये भी ठीक है, वेल एजुकेटेड लोग कम है अपनी सिटी में, हाईली एजुकेटेड ठीक ठाक है, ठीक है। वेल एजुकेटेड लोग कम है, हाई स्कूल बढ़ाना पड़ेगा अपने को। हाई स्कूल मैंने सिर्फ एक ही लगा रखा है ना इस वाले जगह पर। इसका क्या सीन है, सिर्फ 220 लोग हैं। एलिमेंट्री स्कूल मैंने किधर को लगा रखा है, एक यहाँ पर लगा रखा है। ओके, तो इतने बड़े एरिया के लिए सिर्फ एक एलिमेंट्री स्कूल है जो कि काफ़ी ज़्यादा कम है। अ, दूसरा एलिमेंट्री स्कूल मैं लगा देता हूँ इस वाले जगह पर। तो इधर वैसे काफ़ी बड़ी पॉपुलेशन रहती है तो वो एलिमेंट्री स्कूल में जाके पढ़ सकते हैं। इसको मैं अपग्रेड भी कर देता हूँ। चलो इसको फुल अपग्रेड करेंगे। इस साइड को मैं लगा देता हूँ, क्या बोलते हैं इसको, चिल्ड्रन क्लिनिक, ये यहाँ पर आ जाएगा। एक्सटेंशन भी लगा देता हूँ, फील्ड वगैरह है ये भी लगा देते हैं। एक फील्ड इधर को लग गया। और अरे यार इसका यही सिस्टम गलत है ना, बहुत बेकार लगता है। देखो अगर मैंने फील्ड यहाँ पर लगा दिया ना, इस साइड को बाकी रह जाता है। या तो मैं दोनों साइड को चिल्ड्रन क्लिनिक लगाऊं तब जाके सही लगेगा। ओके ठीक है, रुको इसको डिलीट करो और वापस से मैं एक एलिमेंट्री स्कूल बनाता हूँ बिल्कुल सेंटर में यहाँ पर, ठीक है। और इसको मैं अपग्रेड करता हूँ इस साइड से, इस साइड से ये, और एक्सटेंशन विंग और फील्ड लगाते हैं। 1 2 3 और एक इधर से एक इधर से, जे बात। अभी ये फुल्ली अपग्रेडेड भी हो गया और देखने में भी काफ़ी अच्छा लग रहा है। कुछ ज़्यादा ही प्लेग्राउंड मैंने लगा दिया इसमें यार, इतना लगाना नहीं चाहिए था, पर ठीक है सही है, चलेगा वैसे। एक एलिमेंट्री स्कूल यहाँ हो गया, दूसरा इधर को है यहाँ पर, तीसरा है यहाँ पर। इसको भी अपग्रेड कर ही देता हूँ, इसको मैंने अपग्रेड नहीं किया हुआ है ना, अपग्रेड कर देते हैं। एक लगा देता हूँ मैं ये चिल्ड्रन क्लिनिक, ये जो प्ले ग्राउंड है ये लगा देते हैं 1 2 3 और एक्सटेंशन विंग भी लगा देते हैं। लो भाई मौज करो एकदम, बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं है। वेट, यहाँ पर क्या सीन है? ओ नो, ये बस स्टेशन को क्या हो गया? ये ढह कैसे गया? हेलो, यहाँ पर कुछ हुआ है क्या? Destroyed by a weather, this building has been destroyed by a tornado. वाह भाई वाह, यहाँ पर तो टोर्नेडो आया ही नहीं था। झूठ मूठ का भाई टोर्नेडो तो इधर से इधर चला गया था, इधर तो टोर्नेडो आया भी नहीं था। और ये देखो पूरा ढह ही गया है भाई। ये भी ठीक है भाई, इसको रीबिल्ड कर सकते हैं हम। चलो मैंने रीबिल्ड पे लगा दिया। 1 लाख लग रहा है ठीक है भाई, फ्री फोकट के पैसे चले गए यार, देख रहे हो सब सही था फिर भी। यहाँ पर नो व्हीकल आ रही हैं, ठीक है, बस वगैरह बढ़ाना पड़ेगा अपने को। व्हीकल इन यूज 25 कर सकते हैं, 18 यूज में आ रही हैं। तुम्हारे लिए मैं एक्स्ट्रा गैराज लगा देता हूँ, लो एक इधर को लगा देता हूँ, एक यहाँ पर लगा देता हूँ। मौज करो भाई, जितने भी व्हीकल की ज़रूरत है पट्ट से निकालो भाई, कोई दिक्कत नहीं है, कमी किसी चीज़ की नहीं होनी चाहिए। और देखते हैं कुछ नई चीज़ें बिल्ड करने के लिए। इलेक्ट्रिसिटी में चलते हैं, हम यहाँ पर क्या बिल्ड कर सकते हैं। गैस पावर प्लांट नहीं, इसकी जरूरत नहीं है। वैसे इलेक्ट्रिसिटी तो हम बाहर सिटी से ट्रेड कर रहे हैं, ये दिक्कत है। हम अपने यहाँ इलेक्ट्रिसिटी का प्रोडक्शन कर सकते हैं। वैसे तो एक काम कर सकते हैं गाइस, हम यहाँ पर ना डैम बना सकते हैं। और अभी तक cities skylines 2 में मैंने एक बार भी डैम नहीं बनाया है, तो ये हम कर सकते हैं, हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्लांट लगा सकते हैं। उसके लिए हमें ये अनलॉक करना पड़ेगा, एक पॉइंट इसके लिए, दो पॉइंट इसके लिए। चलो कोई दिक्कत नहीं है, खर्च कर सकते हैं। अब ये हो चुका है अनलॉक, बट अब देखना ये है कि डैम हम बनाए कहाँ पर यार, जगह तो है नहीं, कहाँ पर बना सकते हैं। या तो मैं इधर को बना सकता हूँ इस वाले जगह पर, लेकिन ये तो बहुत ही ज़्यादा आउटर में हो जाएगा, मज़ा ही नहीं आएगा। हम बिल्ड कर सकते हैं डैम वगैरह यहाँ पर, आ, नहीं इस वाले जगह पर बिल्ड नहीं कर सकता यहाँ पर, क्योंकि ये सब बना दिया मैंने। अब बचता है सिर्फ मेरे पास ये वाला एरिया। हम्म, यहाँ पर मैं डैम बना सकता हूँ, बट अगर ओवरफ्लो हुआ ना यहाँ पर तो पानी सिटी में जाने लग जाएगा। चलो जो होगा देखा जाएगा। बिल्ड करने का काम स्टार्ट करते हैं। इसी वाले जगह पे बनाऊंगा मैं। वैसे यहाँ पर स्पेस भी अच्छा है, अगर यहाँ से यहाँ तक डैम बनाता हूँ काफ़ी बड़ा डैम भी बन जाएगा। और पीछे को ना ये छोटा सा आइलैंड भी है, यहाँ पर भी हम कुछ चीज़ें बिल्ड कर सकते हैं। इसके साइड साइड में ये वाटर स्टोर हो जाएगा और यहाँ पर एक छोटा सा आइलैंड हो जाएगा, डैम इधर को हो जाएगा और इस ब्रिज से डैम का व्यू भी मिलेगा। हम्म, देखने में अच्छा लगेगा। चलो अगर यहाँ से मैं यहाँ पर बिल्ड करता हूँ तो अपने को 3.14 मेगावाट है। ये क्या है भाई? अच्छा 128 तक जाएगा ये, ठीक है बराबर। थोड़ा आगे पीछे इधर करके देखते हैं, 155 तक इधर जाएगा, बस इतना ही मिलेगा यार, ये तो काफ़ी ज़्यादा कम है। 271 यहाँ पर मिल रहा है, ओके। इधर को 76। हम्म, इसी वाले जगह पर जो भी करना है कर सकते हैं गाइस। यही अपने पास एरिया बचा हुआ है। एक काम करता हूँ, ये रोड अभी के लिए ना डिलीट करता हूँ, ठीक है, ये डिलीट करो। और साइड से ना थोड़ा सा हाइट भी बढ़ाना पड़ेगा मुझे। वेट, ब्रश साइज को 150 करते हैं और इधर से ना इसकी हाइट को इतना करता हूँ बराबर। ये यहाँ से इधर तक आएगा ऐसे। इसको मैं डिलीट कर देता हूँ क्योंकि I think इसकी ज़रूरत तो नहीं होगी ना। वाटर ट्रीटमेंट प्लांट तो मैंने लगा रखा है शायद से कहीं पर, ये वाला है ना, yes, waste water treatment plant मैंने लगा रखा है, तो इसकी तो ज़रूरत नहीं थी। इसको यहाँ से सीधा यहाँ तक ऐसे लेके चलते हैं, फिर ये इधर से चला जाएगा इस साइड को। हम्म, बराबर। ओके, तो अभी के लिए ना मैंने थोड़ा सा इसको शेप तो दे दिया और देखने में भी अच्छा लग रहा है और स्पेस भी हो गया यहाँ पर वैसे वाटर स्टोर होने के लिए। अब एक काम करते हैं, बिल्ड करके देखते हैं कितना एनर्जी यहाँ से जनरेट होने वाला है। इसको यहाँ से लेके यहाँ तक लेके आते हैं। अभी 24 हो गया, नाइस। और 231 मेगावाट हमें यहाँ से मिल सकता है। और इससे हाईएस्ट कितना प्रोडक्शन हो सकता है? 20,000 मेगावाट का। ओ भाई, ये तो कुछ ज्यादा है यार। और यहाँ पर हमें काफी ज्यादा कम मिल रहा है। हम्म, उतना प्रोडक्शन लेने के लिए आई थिंक हमें थोड़ा और बड़े एरिया में बनाना पड़ेगा, तभी जाके हमें उतना इलेक्ट्रिसिटी मिल सकता है, क्योंकि वो काफ़ी ज़्यादा है भाई। उसके लिए काफ़ी सारा वाटर स्टोर रहना चाहिए। या मे बी हम यहाँ पर बना देंगे, थोड़े टाइम में जब वाटर स्टोर होगा तो हो सकता है प्रोडक्शन बढ़ जाए। यस, ये भी हो सकता है। तो एक काम करते हैं, बिल्ड कर देते हैं, फिर देखते हैं कि क्या होता है, कितना तक ये इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करता है। ठीक है, तो इसको मैं यहाँ से सीधा बना देता हूँ यहाँ के लिए। 305 मेगावाट यहाँ पर मिल रहा है, वैसे यहाँ पर अच्छा मिल रहा है, इधर को थोड़ा सा कम मिल रहा था ना। यस, 259 इस वाले जगह पर काफ़ी मिल रहा है, 300, ठीक है, 300 तक मिल रहा है ना, चलेगा, इतना भी चलेगा। यहाँ से यहाँ पर बिल्ड कर दें, बूम। ओके, सीधा बिल्ड हुआ है, उल्टा नहीं, वैसे सीधा है ना। अब इसके साइड साइड में ऐसे रोड बनाना पड़ेगा, नहीं तो ऐसे देखने में तो अच्छा नहीं लग रहा है कि सिर्फ डैम प्लेस कर दिया हमने, रोड वगैरह इधर को है नहीं। हम्म, तो क्या कर सकते हैं, यहाँ से इसको मैं सीधा ला सकता हूँ ऐसे, ओके। फिर यहाँ से थोड़ा सा कर्व करके इधर को लेके जा सकते हैं, ये आ जाएगा यहाँ तक, ओके नाइस। यहाँ से इसको लेके जाएंगे यहाँ पर। ओके गाइस, तो अभी मैंने यहाँ पर ना ये रोड देखो बना दिया, इस साइड को ये रिटेनिंग वॉल बन गया, की वॉल देखने में अच्छा लग रहा है। और इसको मैंने सिर्फ यहाँ तक बनाया है, इस वाले जगह तक। ये वाला रोड यहाँ तक आ गया और सेम रोड मैंने इस साइड को भी बना दिया यहाँ से लेके यहाँ तक के लिए। इसके बीच में ये वाला जो एरिया है ना इतना, इसमें होगा वाटर स्टोर। काफ़ी एरिया है, एक बार को देख लेते हैं इससे इलेक्ट्रिसिटी का प्रोडक्शन कितना हो रहा है। अभी हो रहा है 3.9 किलोवाट है, इतना कम, एफिशिएंसी 1%। प्रॉब्लम क्या है? Service budget, not enough employee, low water depth. Okay, water depth यहाँ पर लो है, इसकी वजह से ये प्रॉब्लम आ रहा है। इसको शिफ्ट कर दूँ नीचे को ऐसे तो क्या होगा, चलो देखते हैं।
तो अभी देखोगे तो यहाँ पर ना काफ़ी ज़्यादा नीचे मैंने कर दिया। अब यहाँ पर बहुत ज़्यादा वाटर स्टोर हो रहा है, डैम काफ़ी ज़्यादा अब हाइट पे हो गया है। तो अगर पानी स्टोर होके फिर जाएगा तो फ्लो थोड़ा ज़्यादा रहना चाहिए। और अब देखते हैं तो अब भी 5.7 किलोवाट, ये क्या बकवास है। सर्विस बजट का मैं ना एक बार को सर्विस बजट में बढ़ा के देखता हूँ। ये इलेक्ट्रिसिटी का बजट अच्छा 50 पे मैंने कर रखा है। ओके ओके, इसको मैं 100 पे करता हूँ। अब क्या सीन है, 19 किलोवाट पे गया। Okay done. Not enough employee का भी प्रॉब्लम आ रहा है, एम्प्लॉय अभी आए नहीं यहाँ पर। एम्प्लॉय जैसे ही आएंगे, वेट एम्प्लॉय आएंगे कैसे, <laughs> रोड तो कनेक्ट ही नहीं है। वाह भाई वाह, क्या गधापंती है ये भाई, रोड कनेक्ट किया है नहीं और एम्प्लॉय के लिए वेट कर रहा हूँ। ये भी ठीक है। इसको मैं डायरेक्ट यहाँ पर कनेक्ट कर दूँ तो कैसा रहेगा? हम्म, कोई प्रॉब्लम नहीं है, चलेगा। चलो अब देखते हैं एम्प्लॉय यहाँ पर आते हैं तो फिर कितना ये वर्क करता है। नाइस, पढ़ने लग गया, 780 किलोवाट, ठीक है, अभी मेगावाट में चला जाएगा। चलो चलो चलो, 6 मेगावाट है, ये क्या है भाई, 700 से सीधा 6, अच्छा मेगावाट हो गया, ठीक है, किलोवाट में था, अब मेगावाट हो गया। ओके, प्रोडक्शन बढ़ गया, 16 हो गया, नाइस। एफिशिएंसी 6% हो गया है। लो वाटर डेप्थ अभी भी दिखा रहा है, बट ये कम हो रहा है। लो वाटर डेप्थ देखोगे तो 89 हो गया है, अभी 88 हो गया, ठीक है, अभी ये कम होते जा रहा है। एम्प्लॉय अभी पूरा आ जाए फिर देखते हैं कितने पे वर्क करता है ये। वैसे अब ठीक ठाक वर्क करना चाहिए मेरे हिसाब से। 42 मेगावाट का प्रोडक्शन यहाँ से होने लग गया, नाइस यार, सही है सही है सही है। थोड़े टाइम बाद इसको एक बार से फिर से चेक करेंगे। बस इस साइड को इसको थोड़ा सा सही कर लेते हैं क्योंकि इधर को ये बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा है। इधर हम क्या कर सकते हैं, वेट, इसको ना पहले तो यहाँ तक ऐसे कर देता हूँ और इधर को ये कर सकते हैं, ऐसा सही रहेगा ना? यप, ये ज़्यादा बेटर रहेगा। इधर से ये, इधर से इधर तक, बराबर। सेम चीज़ हम यहाँ पर भी कर देते हैं, इस वाले लेवल को लेते हैं और यहाँ से यहाँ तक लेके चले जाते हैं। Done scene. ये वाला रोड वापस से मैं यहाँ पर कनेक्ट कर सकता हूँ, इस वाले जगह पर थोड़ा सा कर्व करेंगे और कर देंगे यहाँ पर कनेक्ट, डन सीन। और सेम हम ये वाला रोड यहाँ से लेके जा सकते हैं इधर को, ऐसे नहीं, ज़रूरत तो नहीं है इधर को लेके जाने की, बट एक चीज़ हम ये कर सकते हैं, हमारे पास देखो क्वे वगैरह तो है नहीं, अगर क्वे होता तो हम उसका यूज़ यहाँ पर करते, बट अगर मैं यहाँ पर ऐसे बस रोड बना दूँ ऐसे करके और सेम यहाँ से यहाँ पर ऐसे बना दूं, अभी देखो थोड़ा सा नीट और क्लीन दिखने लग गया। अगर हमारे पास क्वे होते तो ये थोड़ा और ज़्यादा अच्छा लगता है देखने में। हमें यहाँ पर रोड से काम चलाना पड़ रहा है जुगाड़ करके, रोड बनाया है, उसके साइड में ये वॉल बनता है। तो अब इसका लुक देखोगे तो ये आ रहा है, काफी सही लग रहा है वैसे अब ये देखने में। अगर हम इस ब्रिज से जाते हैं एक बार को, वेट, किसी व्हीकल का व्यू देखते हैं, आराम से चलना भैया जी, यस। अब देखो ये व्यू देखना कितना कूल लग रहा है।
नाइस यार। और इसकी साइड में यहाँ पर मैं ट्री प्लेस कर सकता हूँ वैसे। और एक बार को अब चेक करते हैं, 117 मेगावाट का प्रोडक्शन यहाँ पर होने लग गया, जो कि अभी के लिए काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। 36% की एफिशिएंसी पे ये वर्क कर रहा है। लो वाटर डेप्थ अभी भी 69% पे अटका हुआ है। इसको ऐसे ही रन करने देते हैं। बट गाइस देखने में तो यार काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगने लग गया। थोड़े से ट्री वगैरह प्लेस करके ना इसको और अच्छा दिखने का बनाते हैं। वेट, ट्री कहाँ गया? ये वाला ट्री लेते हैं और इसको ना एक काम करते हैं, लाइन में लगाते हैं बिल्कुल इस साइड से, यहाँ से लेके यहाँ तक पूरा ट्री लगा देते हैं बिल्कुल लाइन से। नाइस। सेम चीज़ हम करेंगे इस साइड को, यहाँ से लेके यहाँ तक ये ट्री लगा देंगे। ओके, और इधर को स्प्रूस के ट्री लगाएंगे, ये आ जाएगा इस वाले रोड के साइड में यहाँ तक बराबर। और इधर से इसको लेके आएंगे यहाँ पर, इधर से ये आ जाएगा। थोड़े ट्री इधर को भी लगा देते हैं इस वाले रोड के साइड में। अभी ये वाला रोड मैंने कहीं पर कनेक्ट नहीं किया है, वैसे यहाँ पर भी लेआउट बनने वाला है, इस वाले जगह पर पूरा लेआउट बनने वाला है, तो इस रोड को हम इधर ही लेआउट में कनेक्ट कर देंगे बाद में। अभी के लिए मैंने कनेक्ट नहीं किया है। और इधर साइड को मैंने कनेक्ट कर दिया है इस वाले एरिया से आने के लिए। और यहाँ से हाई वोल्टेज जनरेट होता है, तो मे बी मुझे ये लगाना पड़ेगा ना, ट्रांसफार्मर लगाना पड़ेगा, ट्रांसफार्मर स्टेशन, तब जाके हम यहाँ से इलेक्ट्रिसिटी ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो इसको मैं लगाता हूँ इस वाले जगह पर, ठीक है, ये यहाँ पर लगेगा। उसके बाद अब इसका कनेक्शन करते हैं। पहले तो ये पावर लाइन से कनेक्ट होगा ना, हम्म, ये जाएगा यहाँ से यहाँ पर, तो इसको लेके चलते हैं यहाँ पर ऐसे बराबर, फिर ये आ जाएगा यहाँ पर, इसको कनेक्ट कर देंगे इस वाले जगह पर। और अब यहाँ से पूरे सिटी में लाइट ट्रांसफ़र हो जाएगा। पावर लाइन वैसे मैंने बनाया है, अंडरग्राउंड भी करके लेके जा सकता था, बट अगर मैंने पावर लाइन बनाया तो ये देखने में अच्छा लग रहा है। हम्म, नाइस। हाई डेंसिटी की डिमांड वैसे काफ़ी ज़्यादा आया हुआ है ना, तो थोड़ा सा एरिया अलॉट कर देता हूँ जहाँ पर कि हाई डेंसिटी बनते रहें, क्योंकि इधर को हमें ना काफ़ी सारे हाई डेंसिटी बनाने हैं। वैसे इधर को तो बन गया है ना, तो एक काम करो, एक हाई डेंसिटी की बिल्डिंग यहाँ पर बनाओ, एक हाई डेंसिटी की बिल्डिंग इस वाले जगह पर बना लो, बराबर एक बना सकते हो यहाँ पर। बस दो ही बिल्डिंग का डिमांड था, चलो खत्म हो गया भाई, tata bye bye good bye हो गया दो बिल्डिंग बनाने में। मीडियम डेंसिटी के बना सकते हैं, तो मीडियम डेंसिटी में अलॉट कर देता हूँ यहाँ पर। चलो यहाँ पर भी बिल्ड कर लो, थोड़ा सा ये वाला एरिया भी ग्रो करते रहते हैं, डिमांड वगैरह आ रही है तो डिमांड भी पूरा करते जाते हैं। और थोड़ा सा मीडियम डेंसिटी वाले ना कमर्शियल भी बिल्ड करते हैं, क्योंकि मीडियम डेंसिटी वाला कमर्शियल अभी ना बहुत कम बिल्ड किया है मैंने। थोड़े से यहाँ पर बिल्ड कर लो मीडियम डेंसिटी के, और थोड़े से यहाँ पर बिल्ड कर लो। इसके आसपास में पूरा रेसिडेंस होने वाला है, तो इनको नॉट इनफ कस्टमर की प्रॉब्लम तो नहीं आने वाली है। और वैसे और क्या नई चीज़ बिल्ड कर सकते हैं हम? अ, थोड़ी एजुकेशन सिस्टम सही कर सकते हैं आई थिंक। हमारे पास एलिमेंट्री स्कूल है, हाई स्कूल है, कॉलेज है, बट यूनिवर्सिटी एक भी नहीं है हमारे पास। और एलिजिबल देखोगे तो 464 है। ओके, तो हमें यूनिवर्सिटी वैसे बना देना चाहिए। पॉपुलेशन भी अच्छा खासा हो गया, 13,000 की पॉपुलेशन हमारे सिटी की हो गई है। तो चलते हैं यहाँ पर 21 डेवलपमेंट पॉइंट हमारे पास बचे हुए हैं, यूज भी हो जाएगा। यहाँ पर चलते हैं, सबसे पहले हम एक यूनिवर्सिटी जो है ये अनलॉक कर लेते हैं, डन सीन। अब इसको हमें प्लेस करना है, यूनिवर्सिटी हमें प्लेस करना है, तो वो तो देखो इसी वाले एरिया में पहले प्लेस करेंगे। इधर को मैं कहाँ पर प्लेस करूँ? यहाँ पर हाई स्कूल है, यहाँ पर कॉलेज है, तो मे बी मैं यूनिवर्सिटी इस वाले एरिया में प्लेस कर सकता हूँ, ये वाले ब्लॉक में। ये डिलीट करो, ये डिलीट करो, ये और ये पूरा डिलीट करो। और यूनिवर्सिटी कितना स्पेस लेगा? ओ भाई ये तो काफ़ी स्पेस ले रहा है, बट यहाँ पर बिल्कुल सही से आ जाएगा इस वाले जगह पर। अगर मैं यहाँ पर प्लेस करता हूँ, बूम, ओके नाइस। वैसे इसमें अपग्रेड भी होते हैं ना? अ, ये बिल्डिंग बाहर लगती है क्या? ओ नो, ये सब तो बाहर लगती है भाई, तो इसके लिए तो और भी ज़्यादा जगह चाहिए। तो एक काम करो भैया जी, चटको, ठीक है। एक चीज़ हम ये करते हैं, ये लेआउट यहाँ तक डिलीट करते हैं, ठीक है, ये पूरा डिलीट करते हैं। ओके, तो अब अगर हम यहाँ पर प्लेस करेंगे तो आई थिंक सारी चीज़ें आ जाएंगी। बट यहाँ पर प्लेस कैसे करूँ? इस वाले एंगल पर प्लेस करूँ या फिर इधर से ही प्लेस कर दूँ? अगर इधर से ही प्लेस करना था तो फिर मैंने डिलीट क्यों किया था यार? अ, यहाँ पर अगर मैं प्लेस करता हूँ, बिल्कुल रोड साइड में आया है, देख रहे हो, इस साइड से भी बिल्कुल रोड साइड में, इस साइड से भी बिल्कुल रोड साइड में। यूनिवर्सिटी की लाइब्रेरी एक लगानी पड़ती है और एक हमें यहाँ पर यूनिवर्सिटी पार्क लगाना पड़ता है। यूनिवर्सिटी पार्क तो आ जाएगा यहाँ पर और लाइब्रेरी आ जाएगी यहाँ पर, इस वाले जगह पर ऐसे। एक और लाइब्रेरी आ पाएगा? नहीं आ पाएगा। पार्क आ पाएगा? पार्क वैसे मैं दो प्लेस कर सकता था क्या? हम्म, ज़रूरत नहीं है। और ये क्या है? एक्सटेंशन विंग, ये भी लगा देते हैं। यूनिवर्सिटी को फुल अपग्रेड कर देते हैं। बट ये बीच में बच गया यार, यही तो दिक्कत है ना। इनको बिल्डिंग वगैरह जो भी बनाने चाहिए था ना, ऐसे हिसाब से बनाना चाहिए था कि अगर हम उनको प्लेस करें ना तो पूरा एरिया कवर कर ले। जैसे इस बिल्डिंग को वो बड़ा कर सकते थे, यहाँ से यहाँ तक ऐसे ये कवर कर ले इसके साइड साइड से। बट नहीं भाई, ये सारी चीज़ें ना बहुत गड़बड़ है इसमें। तो हमें इसको फिक्स करने के लिए कुछ जुगाड़ करना पड़ेगा। यहाँ से इसको यहाँ तक लेके आता हूँ, ठीक है, और इधर से इसको यहाँ तक लेके आता हूँ।
चलो, और यहाँ से इसको कनेक्ट कर देते हैं इधर को, बराबर। इसके साइड साइड में हम थोड़ी सी बिल्डिंग लगा देंगे और यहाँ पर हम थोड़े से ट्री लगा देते हैं, या तो फ्लावर लगा देते हैं। फ्लावर अच्छे नहीं लगेंगे, आई थिंक ये वाले ट्री ज़्यादा बेटर लगेंगे। यस, ये चलेगा। ये वर्क करना स्टार्ट किया, चलो वर्क तो करने लग गया। 42 स्टूडेंट यहाँ पर आ चुके हैं, एम्प्लॉय यहाँ पर आ चुके हैं 61। नाइस, सही से वर्क कर रहा है। वैसे पार्किंग वगैरह तो इसमें होता है, यहाँ पर भी पार्किंग है, यहाँ पर भी पार्किंग है, तो यहाँ पर पार्किंग बनाने की तो ज़रूरत नहीं है मुझे। अगर ज़रूरत पड़ेगी तो मैं आगे साइड को पार्किंग बना सकता हूँ। यहाँ पर काफ़ी एरिया छोड़ रखा है। और यूनिवर्सिटी के बाजू में ना हम ये भी बना सकते हैं, लार्ज वाले स्पोर्ट पार्क, उसको अनलॉक करना पड़ेगा अपने को। वेट, अनलॉक करता हूँ अभी। 4 डेवलपमेंट पॉइंट इसमें लगने वाले हैं, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि अगर यूनिवर्सिटी के बाजू में ये बना देंगे ना तो देखने में काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगेगा। अ, हम यहाँ पर बनाएंगे एक अमेरिकन फुटबॉल फील्ड, जो कि बनेगा इस वाले जगह पर। बूम, डन। और यहाँ से इस 2 लेन के रोड को लेके जाएंगे सीधा, ये कनेक्ट हो जाएगा यहाँ पर। थोड़ा सा इसको शिफ्ट करना पड़ेगा बाजू में, वेट, ये यहाँ से बिल्कुल रोड के किनारे आएगा ऐसे। हम्म, अब ये थोड़ा सा कूल लग रहा है देखने में। दोनों ही प्लेस कर दो क्या, सॉकर फील्ड भी प्लेस कर दो, कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ये यहाँ पर आ जाएगा ऐसे, ये भी चलेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो चलो गाइस, वैसे आज हमने यहाँ पर ऑयल ड्रिलिंग स्टार्ट कर दिया, थोड़ा सा एजुकेशन सिस्टम हमने अपना सही किया है। यहाँ पर हमने यूनिवर्सिटी लगाया है, थोड़े बहुत लार्ज वाले पार्क लगा दिए हैं, और कुछ हाई स्कूल वगैरह थे इधर हमने लगा दिए, इस वाले एरिया को भी थोड़ा सा ग्रो किया। और उसके बाद आज हमने अपनी सिटी में एक डैम भी बना दिया है, जो कि देखने में काफी कूल लग रहा है। अभी ये जो बीच में छोटा सा आइलैंड बन रखा है ना, यहाँ पर भी कुछ चीजें लगाने का प्लान करेंगे। जब हमारे पास कुछ अच्छी बिल्डिंग अनलॉक होगी ना, तो मैं यहाँ पर कुछ ना कुछ बनाऊंगा, तो इसका लुक और भी ज्यादा अच्छा हो जाएगा। बाकी चलो आज की वीडियो के लिए बस इतना रहेगा। I hope कि आज की वीडियो आप लोगों को काफी ज्यादा पसंद आई हो। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे नए आए हो तो फटाफट से सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन भी प्रेस कर देना। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।